नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है Sanku Nath Mishra. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग life time arrear के बारे में जानेंगे कि life time arrear एक्चुअल में है क्या और life time arrear कब प्रदान किया जाता है और life time arrear का calculation कैसे किया जाता है। दोस्तों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आप लोगों से अनुरोध होगा। दोस्तों, life time arrear मतलब पेंशनर्स नहीं तो family Pensioner, उनके जीवित अवस्था में अगर उनके pension रिवाइज हो जाता है और उनके जीवन काल में ये रिवाइज्ड pension उनको नहीं मिलता है, तब आइदर family Pensioner को नहीं तो पेंशनर के लीगल हेयर जो भी उनके नॉमिनी होता है life time arrear के लिए, उनको प्रदान कर देने का प्रोविजन सरकार ने यहाँ पर बनाया गया है। दोस्तों, आइए हम लोग बहुत ही इजी वे में जान लेते हैं कि life time arrear कैसे दिया जाता है, life time arrear क्या है और किस तरह से इसका calculation किया जाता है। दोस्तों देखिए, यहाँ पर स्क्रीन पे एक स्पेशल सील अथॉरिटी आप लोगों के सामने डिस्प्ले हो रहा है और यहाँ पर जो 10 नंबर पॉइंट है, यहाँ पर एक शब्द लिखा गया है कि LTA of revised pension of rupees 18,800 per month with effect from 1 January 2016 to 15 February 2019। दोस्तों, इस सेंटेंस का अर्थ सिंपली यही बता रहा है कि जो पेंशनर है उनका pension रिवाइज हो गया था 1 जनवरी 2016 से, जो भी रुपीज अठारह हजार आठ सौ रुपए पर मंथ उनका बेसिक pension बन गया था। और जाहिर सी बात यह है कि उनको ये रकम नहीं मिला है और उनका अभी देहांत हो गया है। तो उनका pension जब रिवाइज हुआ है अठारह हजार आठ सौ रुपए पर मंथ उनका बेसिक pension, उसके साथ साथ उनको एज फैक्टर अगर उनका 80 इयर्स क्रॉस कर जाता है तो उनको 20% एडिशनल बेनिफिट दिया जाएगा pension के साथ, उसके साथ डीयरनेस रिलीफ ऐड कर दिया जाएगा, उसके साथ अगर फिक्स मेडिकल अलाउंस है उसको भी जोड़ दिया जाएगा और इस तरह से एक फिगर बन के आएगा जो उनको ड्यूरिंग दिस पीरियड मिलने चाहिए था। और उनके देहांत 15 फरवरी 2019 को हुआ था। तो जब सीपीएओ ने, सेंट्रल pension अकाउंटिंग ऑफिस ने उनके फैमिली पेंशनर के हित में स्पेशल सील अथॉरिटी जारी किया, तब 10 नंबर पॉइंट पे ये स्पष्ट बैंकों को उन्होंने निर्देश दे दिया कि उनका life time arrear उनके family Pensioner को नहीं तो कोई भी लीगल हेयर और नॉमिनी उनका है तो उनको प्रदान कर दिया जाए और इसका calculation भी बैंकों को ही करना है। मतलब सहज भाषा में दोस्तों, एक एक दो हजार सोलह से 1 जनवरी 2016 से उनका pension रिवाइज होके अठारह हजार आठ सौ रुपए हो गया था। उसके साथ साथ जो भी अदर बेनिफिट्स है वो ऐड हो जाएगा और ये जो अमाउंट है वो उनको 15 फरवरी 2019 तक मिलना चाहिए था। दोस्तों, आइए हम लोग अब देखते हैं कि बैंक वाले इस life time arrear को कैसे calculate करते हैं और आप भी कैसे घर बैठे life time arrear का calculation बहुत ही इजी वे में कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए बैंक पहले ही इनका account statement during this period for the mention period account statement वो लोग निकाल लेंगे कि एक एक दो हज़ार सोलह से एक जनवरी 2016 से पंद्रह फरवरी 2019 तक pension उनको किस महीने कितना प्रदान किया गया, ड्यूरिंग दिस पीरियड उनको कोई ग्रेचुटी, कम्यूटेशन का वैल्यू, इस तरह का कुछ पैसा मिला है कि नहीं, ये सब इन लोग बैंक वाले बारीकी से गो थ्रू कर लेंगे। फिर जाके बैंक वाले यानी कि बैंक के CPPC centralised pension processing centre एक calculation शीट प्रिपेयर करेंगे, इसको ड्रॉन एंड ड्यू स्टेटमेंट कहा जाता है, और उसके आधार से वो लोग एक नतीजे पे आएंगे कि इनको ड्यूरिंग दिस पीरियड कितना रकम दिया गया था और उनको ड्यूरिंग दिस पीरियड कितना रकम मिलने वाला था, और जो भी डिफरेंस अमाउंट यहाँ पर निकल के आएगा वही इनका life time arrear रेट होगा। दोस्तों स्क्रीन पे देखिए अकाउंट स्टेटमेंट डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पर 2016 में उनको 9000 और उससे ज्यादा कुछ pension मिला था। 2017 में उनको ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस, दो हजार सत्रह में उनको ग्यारह हजार सात सौ अड़सठ रुपए इस तरह का कुछ रकम मिला था। 2018 में उनका pension 17,000 ऐसा कुछ निकल के आता है। तो इस तरह से उनका pension जो है, pension के राशि जो है वो 18,800 से नीचे है, यानी कि 18,800 उनका जो बेसिक pension है उनका भी नीचे है। और उनका बेसिक pension के साथ उनका डीएनएस रिलीफ, एज फैक्टर अगर उनका 80 साल क्रॉस कर गया तो वो भी 20% ऐड हो जाएगा, फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस ऐड हो जाएगा। फिर जाके एक calculation शीट बैंक वाले यहाँ पर प्रिपेयर करेंगे। चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं calculation शीट कैसे प्रिपेयर होता है, यहाँ पर क्या नतीजा आता है। दोस्तों इस calculation शीट के बाएं तरफ पे लिखा गया है pension पेएबल और दाएं तरफ पे लिखा गया है pension पेड। Pension पेएबल मतलब उनको कितना मिलना चाहिए था और pension पेड मतलब ड्यूरिंग दिस पीरियड एक्चुअल में उनको कितना pension दिया गया है। दोस्तों देखिए यहाँ पर pension पेएबल का जो फिगर है वो है नौ लाख सोलह हजार पांच सौ चौबीस रुपए, यानी कि ड्यूरिंग दिस पीरियड उनको नौ लाख सोलह हजार पांच सौ चौबीस रुपए मिलना चाहिए था। और दोस्तों देख लीजिए कि उनको कितना pension पे किया गया ड्यूरिंग दिस पीरियड, वो अमाउंट है पांच लाख छप्पन हजार पांच सौ तिरासी रुपए। तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि यहाँ पर डिफरेंस अमाउंट जो है तीन लाख उनसठ हजार नौ सौ इकतालीस रुपए वो इनका life time arrear बनता है और इसी को कैलकुलेट करके यहाँ पर निकाला गया और यही अमाउंट को उनके फैमिली पेंशनर को नहीं तो नॉमिनी को बैंक को प्रदान करना है। तो दोस्तों देखिए स्क्रीन पे एक मैसेज आप लोगों के सामने डिस्प्ले हो रहा है कि तीन लाख उनसठ हजार रुपए उनके अकाउंट में, मतलब उनके फैमिली पेंशनर के अकाउंट पे या नॉमिनी के अकाउंट पे क्रेडिट हो गया है, वो भी 4 अप्रैल 2022 को। तो दोस्तों इसी तरह से life time arrear को calculate किया जाता है और I hope life time arrear क्या है वो बहुत ही आसानी से मैं आप लोगों को समझाने में सक्षम हुआ हूं। दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों की life time arrear के बारे में सरकार ने एक महत्वपूर्ण निर्देश जारी किया है कि अब से Life time arrear जो भी पेबल होगा उसके लिए सरकारी कर्मचारी का वैलिड नॉमिनेशन होना बाध्यतामूलक है। अगर आप लोग आने वाले दिन में रिटायर्ड करने वाले हैं, नहीं तो आप लोग रिटायर्ड कर चुके हैं, तो आप लोगों को देख लेना है कि आप लोग valid nomination life time arrear के लिए अलग से फाइल किया है कि नहीं। अगर आप लोग रिटायर्ड करने वाले हैं तो बाकी पेंशन पेपर्स के साथ साथ आप लोगों को life time arrear के लिए फॉर्म ए फिल इन करके अपने हेड ऑफ ऑफिस को, पे एंड अकाउंट ऑफिस को जमा देना है। और अगर आप लोग रिटायर्ड कर भी चुके हैं तो भी आप लोगों को डिपार्टमेंट से संपर्क करके फॉर्म ए को फिल इन करके जमा देना है। और अगर आपके नॉमिनेशन में कुछ मॉडिफिकेशन हुआ है तो भी आपको मॉडिफिकेशन वाला जो भी इंफॉर्मेशन है वो फॉर्म ए के माध्यम से फिल इन करके बैंकों को जमा देना है। दोस्तों, life time arrear के लिए नॉमिनेशन आप लोग कैसे करेंगे और यहाँ पर फॉर्म ए को कैसे फिल इन करेंगे, यहाँ पर पे एंड अकाउंट्स ऑफिस का दायित्व क्या है, यहाँ पर बैंकों का दायित्व क्या है, यहाँ पर हेड ऑफ ऑफिस का दायित्व क्या है, इसके रिगार्डिंग पूरी डिस्कशन आप लोगों से मैं आने वाले वीडियो में करूंगा। इसीलिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाए। और pension and family pension related और भी प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड और भी अपडेट्स के लिए, जानकारी के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इसको शेयर कीजिए ताकि maximum people may be benefited from this video. Thank you very much. जय हिंद।